विवाहिता के उपर तेजाब डाल कर मारने का किया प्रयास जनपत फिरोजा बाद थाना पचोखराक शेत्र में रात्री को एक विवाहित महिला उम्र करीब 27 वर्ष रात्री लगभग 10 बजे खेत से वापस घर आते समय चार व्यक्तियों द्वारा तेजाब डालने की सूचना प्राप्थ हुई थी पुलिस ने दो व्यक्तियों को घरफतार कर लिया है एवं दो व्यक्ति फरार हो गए है ततकाल ही अस्थाने पुलिस द्वारा महिला को उपचार है तो अस्पताल में भरती कराया गया जिसमें उसके पेट वाप पीट पर लगभग 23 प्रतिशत बर्न है वादी और प्रतिवादी दोनों जाटो पक्ष के हैं महिला को पती और भाई पहले से ही किसी प्रकार के एक आन्य मामले में पूर से ही जेल में है दोनों नामजद आरोपियों को पुलिस हिरासत में ले लिया है जो कि महिला की पती वाले मामले के प्रतिवादी पक्ष के सहयोगी है मामले में गहराई से जाच की जा रही है सूचना पर आपर पुलिस अधिक्षक नगरक शेत्रा धिकारी टूंडला थाना धिक्ष पचोखरा मैं पुलिस टीम के मौके पर पहुँच गए है घायल महिला को उपचार है तो जिला अस्पताल भेज दिया गया है मामले में अन्यवैधानिक कारवाई की जा रही है जनपत फिरोजाबाद से हमारे समवादत कपिल व्यास की ये रेपोर्ड जाने के जाने के नामने के जेल में परना आए और महिला के जारा पताया है कि खेट में पानी लगा रहे थी और दो लोग इनको पैचांती है उन्हों आए और किसांद दोहन में बेख भीडिए उन्होंने से परतियार बजी कि उसके बेट वाबीड पर वाँ है करी 30% कराया गया मेला का जो कहना है उसका अधार पर तैरीफ पाप की लिए और उस पर पनिकित किया लिया है जिन दो लोगो इन्होंने लेशन लगा है उनको हमने हिरासत मिलिया है और उनसे पूस्ताच कर रहे हैं इसमें एक अनने बाद भी निकल के आ रही गी जो मेला का पती अधार उसका भाई जो जेन में बन है यह जो दोनों आरोपी है यह उसमें जो है इनकी किरिफ्तारी में उसमें साही हो किया था इस तरिके की बाते भी निकल के आ रही है तिल्वी पुरे गटना कर जम लोग विस्ते चार्च करें और शीकरी से में पूरी तारवाई और अन